महिंदर सिंग धोनी इन दिनों IPL 2024 में खेलते हुए नजर आ रहे हैं। धोनी सीजन चने के लिए बत और कप्तान नहीं बलकि खेलाड़ी के रूप में खेल रहे हैं। सीजन में धोनी का अलग ही अंदास दिख रहा है जहां में सर्फ चौक्य और छक्कों में टील कर रहे हैं। वे निचले क्रम में बैटिंग के लिए आते हैं और पहले ही गैन से चौक्य चौक्य का धुम धड़ा का शुरू कर देते हैं। दोनी की इन चर्चयाओं के बीच हम आपको बताएंगे कि शादी से पहले वे किस बॉलेवुड हसीना को डेट कर चुके हैं। ये बात उस वक्त की है जब टीम इंदिया ने दोनी की कप्तानी में 2007 का T20 ओर्लक जीता था। इसी साल यानी 2007 में बॉलेवुड की मस्तानी कहेच वाली दिपिका पादुकोन ने अपना बॉलेवुड डेब्यू भी किया था। दिपिका को पहली ही फिल्म से शांदार सफलता मिली थी। इसी बीश दोनी और दिपिका के अफेर की खपड़े उडी थी। ये खपड़े यूंही नहीं चर्चाओं में आई थी। बलकि दोनी और दिपिका को कई जगा एक साथ स्पॉट किया गया था। दोनी और दिपिका को राम फॉक के लिए भी एक साथ देखा गया था। इसके अलावा दिपिका को स्टेटियम में धोनी के लिए शेयर अप करते हुए भी देखा गया। कहा तो ये भी जाता था कि धोनी ने दिपिका पादुकोन के कहने पर ही अपने लंबे बाल कटवाए थे। उस वक्त धोनी के लंबे बाल बहुत ट्रेन में थे। हाला कि धोनी और दिपिका की लव स्टोरी किसी मुकाम तक नहीं पहुंच सकी थी। इस लव स्टोरी को लेकर ना तो धोनी और ना है दिपिका की तरफ से कोई कमेंट किया गया था